Hello students, how are you? Welcome to my YouTube channel Pankaj Physics Gulati. Students, आपको इस चैनल पर ना केवल graduation and post graduation physics के टॉपिक्स की सबसे आसान एक्सप्लेनेशन देखने को मिलती है, बल्कि आपको साथ के साथ ये भी बताया जाता है कि आपको एग्ज़ाम में क्या और कैसे लिख के आना है, ताकि आप सिर्फ एक VIDEO देख के ही अपने नोट्स बना सकें और एग्ज़ाम्स में बहुत अच्छे मार्क्स ला सकें। तो स्टूडेंट्स, आज ही चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पाइए नोटिफिकेशन मेरी नई VIDEO का सबसे पहले। इसी कैटेगरी में आगे बढ़ते हुए आज हम बात करेंगे BSc honours physics semester 6 atomic and molecular physics unit 4 के एक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, जिसका नाम है the molecule as anharmonic oscillator. तो स्टूडेंट्स, इससे पहले हम vibrational spectra and vibrational energy levels of a diatomic molecule as a simple harmonic oscillator जो है ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। देखिए स्टूडेंट्स, अगर हम कोई diatomic molecule लें, जैसे कि हमने यहाँ पर diatomic molecule ले लिया जिसमें दो एटम्स हैं जिनके मासेस हैं M1 and M2 respectively, और अगर हम इनके बीच का इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस इक्विलिब्रियम स्टेट में आर ई क्यू मान लें, तो यहाँ पर अगर हम इस diatomic molecule को as a simple harmonic oscillator मान के चलें तो इसका मतलब ये होगा कि ये जो बॉन्ड होगी इन दो एटम्स के बीच में, ये परफेक्टली इलास्टिक होगी और ये हुक्स लॉ को ओबे करेगी। Means F equal to minus K X, जो कि हुक्स लॉ होता है, उसको ओबे करेगी। इसका मतलब ये है कि हम बॉन्ड को जितना मर्जी स्ट्रेच कर सकते हैं, जितना मर्जी कंप्रेस कर सकते हैं, और अगर हम इसको स्ट्रेच कर दें तो स्ट्रेस स्टेट में इन दो एटम्स के बीच का इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस अगर हम आर मान लें और इसकी श्रोडिंजर वेव इक्वेशन सॉल्व करके वाइब्रेशनल एनर्जी का एक्सप्रेशन फाइंड करें, और अगर हम इसका पोटेंशियल एनर्जी कर्व ड्रॉ करें तो हमने देखा था कि जो इसका पोटेंशियल एनर्जी कर्व होगा, which is the graph between potential energy V R, और पोटेंशियल एनर्जी को आप सिंपली एनर्जी भी बोल सकते हैं। अगर हम ग्राफ प्लॉट करें potential energy and internuclear distance के बीच में, तो ग्राफ जो है हमें वो एक पैराबोलिक कर्व की फॉर्म में देखने को मिल रहा था, जहां पर हमने देखा था कि जो डिफरेंट वाइब्रेशनल एनर्जी लेवल्स थे corresponding to Vibrational quantum number V is equal to zero, V equal to one, V equal to two, V equal to three and so on, वो इक्वली स्पेस थे। और इन वाइब्रेशनल एनर्जी लेवल्स की जो एनर्जीज थी वो कुछ इस प्रकार से निकल के आई थी। ग्राउंड स्टेट की जो एनर्जी थी वो हाफ एच न्यू नॉट निकल के आई थी। फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट की energy three by two H nu naught निकल के आई थी। सेकंड एक्साइटेड स्टेट की energy five by two H nu naught निकल के आई थी और थर्ड एक्साइटेड स्टेट की energy seven by two H nu naught निकल के आई थी। और किन्हीं भी दो कॉन्जिक्यूटिव वाइब्रेशन एनर्जी लेवल्स के बीच का जो एनर्जी गैप है वो सेम निकल के आ रहा था, जो कि था delta E is equal to, अगर आप इसमें से इसको माइनस करेंगे तो एच न्यू नॉट मिलेगा, अगर आप इसमें से इसको माइनस करेंगे तब भी एच न्यू नॉट मिलेगा, और अगर आप इसको इसमें से माइनस करेंगे तब भी एच न्यू नॉट मिलेगा। तो मीन्स अगर हम किसी diatomic molecule को as a simple harmonic oscillator मान के चलते हैं, जिसमें हम ये मान के चलते हैं कि बॉन्ड जो है वो परफेक्टली इलास्टिक होती हैं, हुक्स लॉ को ओबे करती हैं, बॉन्ड को हम जितना मर्जी स्ट्रेच कर सकते हैं, जितना मर्जी कंप्रेस कर सकते हैं, तो जो हमें पोटेंशियल एनर्जी कर्व मिलता है वो पैराबोलिक कर्व मिलता है। बट इन रियलिटी जो बॉन्ड्स होती हैं किसी भी diatomic molecule में वो परफेक्टली इलास्टिक नहीं होती। परफेक्टली इलास्टिक ना होने का मतलब ये है कि अगर आप बॉन्ड को किसी एक पर्टिकुलर लिमिट तक स्ट्रेच करते हैं तो जो बॉन्ड होगी वो डिसोसिएट हो जाएगी, बॉन्ड जो है वो टूट जाएगी और मॉलिक्यूल जो है वो डिसोसिएट हो जाएगा इनटू इट्स कॉन्स्टिट्यूएंट एटम्स। तो उस केस में हमें diatomic molecule को रियलिटी में simple harmonic oscillator ना कंसिडर करते हुए as a anharmonic oscillator जो है वो कंसिडर करना होता है। तो उस केस में जो हमें पोटेंशियल एनर्जी कर्व मिलेगी वो पैराबोलिक नहीं होगी, उसकी शेप जो है इस शेप से थोड़ी सी अलग होगी, जिसको नाम दिया जाएगा मोर्स पोटेंशियल एनर्जी कर्व, क्योंकि उस पोटेंशियल एनर्जी कर्व को सबसे पहले डिस्क्राइब किया था एक साइंटिस्ट पीएम मोर्स ने। तो उस केस में वाइब्रेशन एनर्जी लेवल्स भी डिफरेंट हो जाएंगी और साथ के साथ हम ये भी देखेंगे कि क्या अगर हम मॉलिक्यूल को ANHARMONIC oscillator मान के चलते हैं तो क्या वाइब्रेशन एनर्जी लेवल जो है वो इक्वली स्पेस्ड होंगे कि नहीं होंगे, और उनके बीच का गैप क्या रहेगा और क्या-क्या आपको और भी कुछ देखने को मिलेगा, वही आज के इस VIDEO में आपको बताया जाएगा। तो स्टूडेंट्स आइए देखते हैं कि अगर एक क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछा जाता है तो आप इसको स्टार्ट कहाँ से करके आएंगे, आइए पहले वो देख लेते हैं। The vibrational frequency of a diatomic molecule vibrating as a simple harmonic oscillator is given by। अगर हम किसी diatomic molecule को as a simple harmonic oscillator मान के चलें जो कि हुक्स लॉ को ओबे करता है, जिसमें हम बॉन्ड्स को परफेक्टली इलास्टिक मान के चलते हैं, बॉन्ड को जितना मर्जी स्ट्रेच कर सकते हैं, जितना मर्जी कंप्रेस कर सकते हैं, तो उस केस में हमने देखा था कि ऐसे diatomic molecule की जो वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी होगी न्यू नॉट, वो इतनी निकल के आई थी one by two pi square root K by mu hertz और सेकेंड इनवर्स, जहां पर के जो है वो फोर्स कांस्टेंट है और म्यू जो है इस मॉलिक्यूल का रिड्यूस्ड मास है जो कि होता है mu is equal to M one M two by M one plus M two is reduced mass of diatomic molecule. तो स्टूडेंट्स उस केस में जो हमें पोटेंशियल एनर्जी कर्व देखने को मिलता है वो कुछ इस प्रकार से देखने को मिलता है। इसको भी डिस्क्राइब करेंगे नेक्स्ट सेक्शन के अंदर। आइए स्टूडेंट्स देखते हैं कि आप इसमें और क्या ऐड करके आएंगे। On solving Schrodinger equation for such a diatomic molecule vibrating as a simple harmonic oscillator, the vibration energy is given by, अगर हम diatomic molecule की जो कि एक simple harmonic oscillator की तरह बिहेव करेगा, जो कि हुक्स लॉ ऑबे करेगा, उसके लिए श्रोडिंजर वेव इक्वेशन सॉल्व करें तो हमने देखा था कि जो वाइब्रेशनल एनर्जी निकल के आ रही थी इस diatomic molecule के लिए वो कुछ इस प्रकार से निकल के आ रही थी, E V is equal to V plus one by two H nu naught, जहां पर वी है vibrational quantum number which can take values zero one two which is called vibrational quantum number and so on. और इस केस में जो सिलेक्शन रूल हमने देखे थे वो थे delta V is equal to plus minus one. जो सिलेक्शन रूल्स थे ट्रांजिशंस के लिए वो delta V equal to plus minus one थे। मीन्स ट्रांजिशन जो है वो कुछ इस प्रकार से हो रही थी। देखिए यहां से यहां जा सकता है, zero minus one minus one होता है, one minus two minus one होता है, two minus three, three minus one होता है, तो ये ट्रांजिशन पॉसिबल है। ठीक इसी प्रकार से ये वाली ट्रांजिशंस भी पॉसिबल थी, क्योंकि यहाँ पर जो v की वैल्यू में चेंज आएगा वो वन से चेंज आएगा, three minus two is one, two minus one is one, one minus zero is one, तो ये ट्रांजिशन जो है वो पॉसिबल थी according to the selection rule delta V is equal to plus minus one. Potential energy curve is parabolic, और जो पोटेंशियल एनर्जी कर्व मिल रहा था which is the graph between potential energy V R and internuclear distance R, वो हमें पैराबोलिक मिल रहा था। Vibration energy levels are equally spaced with separation delta is equal to H nu naught, और वाइब्रेशन एनर्जी लेवल्स जो थे वो इक्वली स्पेस थे। अगर आप यहाँ पर वी की वैल्यू जीरो पुट करते हैं तो आपको ई जीरो की वैल्यू मिल जाएगी हाफ एच न्यू नॉट। अगर आप वी की वैल्यू वन पुट करते हैं तो ई वन की वैल्यू मिल जाएगी three by two H nu naught. इसी तरह से टू और थ्री वैल्यू पुट करके यहाँ पर वी की आपको मिल जाएगी value five by two H nu naught and seven by two H nu naught and so on. तो यहाँ पर अगर आप किसी भी दो एनर्जी लेवल्स के बीच का एनर्जी गैप निकालेंगे डेल्टा ई, तो वो एच न्यू नॉट निकल के आएगा, आप चेक कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स ये तो था कि मॉलिक्यूल जब simple harmonic oscillator की तरह बिहेव कर रहा था तब हमें क्या कुछ देखने को मिल रहा था। तो रियलिटी में मॉलिक्यूल जो है वो simple harmonic oscillator की तरह बिहेव नहीं करता, बॉन्ड जो है वो परफेक्टली इलास्टिक नहीं होती। तो उस केस में हमें क्या-क्या देखने को मिलेगा इसके बारे में हम बात करेंगे आने वाले सेक्शंस के अंदर।
तो आइए स्टूडेंट्स आगे बढ़ते हैं। Thus, a vibrating diatomic molecule will behave as simple harmonic oscillator only if the bond is perfectly elastic. तो एक vibrating diatomic molecule को हम simple harmonic oscillator कब कंसिडर करेंगे? जब एटम्स के बीच का बॉन्ड जो है वो परफेक्टली इलास्टिक होगा। परफेक्टली इलास्टिक का क्या मतलब है, आइए वो समझते हैं। Means it can be stretched और कंप्रेस्ड टू एनी एक्सटेंट। इसका मतलब ये हुआ कि बॉन्ड को आप जितना मर्जी खींच लो, जितना मर्जी कंप्रेस कर लो, तो वो तब भी हुक्स लॉ को ओबे करेगा। Means F equal to minus K X को ओबे करेगा। मींस रिस्टोरिंग फोर्स जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू होगी डिस्प्लेसमेंट की, इस लॉ को ओबे करेगा। But in reality the bond in a molecule is not perfectly elastic in nature. But actually क्या होता है कि जो बॉन्ड होती है मॉलिक्यूल की वो परफेक्टली इलास्टिक नहीं होती। तो अगर आप किसी चीज़ को बार बार खींचोगे, कंप्रेस करोगे, तो एक लिमिट के बाहर जब आप उसको खींच दोगे तो उसकी इलास्टिसिटी जो है वो ख़त्म हो जाएगी और वो टूट जाएगा, वो बॉन्ड जो है वो टूट जाएगा, जिसकी वजह से मॉलिक्यूल जो है वो अपने कॉन्स्टिट्यूएंट एटम्स में डिसोसिएट हो जाएगा। तो उस केस में जो ग्राफ है, पोटेंशियल एनर्जी कर्व है, वो पैराबॉलिक नहीं रहेगी और मॉलिक्यूल को हमें रियलिटी में simple harmonic oscillator ना कंसिडर करते हुए as an anharmonic oscillator consider करना होता है। तो स्टूडेंट्स आइए देखते हैं। Not perfectly elastic means if the bond is stretched to a particular extent, the elasticity may be lost, that is the bond may break and the molecule may dissociate into atoms. Not perfectly elastic का मतलब ये है कि अगर हम बॉन्ड को एक पर्टिकुलर लिमिट से ज़्यादा स्ट्रेच कर दें, जैसे आप किसी रबड़ को एक लिमिट से ज़्यादा स्ट्रेच कर दो तो क्या होना है, उसने टूटना ही टूटना है। सेम केस यहाँ पर देखने को मिलेगा कि अगर आप एक बॉन्ड को किसी पर्टिकुलर लिमिट से ज़्यादा स्ट्रेच कर दोगे तो वो टूटेगी टूटेगी क्योंकि उसकी इलास्टिसिटी खत्म हो जाएगी और मॉलिक्यूल जो है अपने कॉन्स्टिट्यूएंट एटम्स में डिसोसिएट हो जाएगा। So the vibrations of such a molecule do not exactly obey the laws of simple harmonic oscillator. और इस केस में रियलिटी में जो बॉन्ड होती है वो परफेक्टली इलास्टिक नहीं होती, तो रियलिटी में जो वाइब्रेशंस होती हैं किसी भी diatomic molecule को वो simple harmonic oscillator के लॉज को ओबे नहीं करती, मींस हुक्स लॉ को ओबे नहीं करती। तो स्टूडेंट्स इसके बाद आप इसमें और क्या ऐड करके आएंगे और रियलिटी में ANHARMONIC oscillator के लिए पोटेंशियल एनर्जी कर्व कैसा मिलने वाला है आपको, वो भी हम जानेंगे आने वाले सेक्शंस के अंदर। तो स्टूडेंट्स आइए देखते हैं कि आप इस टॉपिक में और क्या ऐड करके आएंगे।
That is, such molecules will not obey Hooke's law F equal to minus kx and such molecules are considered as anharmonic oscillators. Reality में जो बॉन्ड होता है किसी भी मॉलिक्यूल में जो दो एटम्स को बांध के रखता है वो परफेक्टली इलास्टिक नहीं होता, तो उस केस में ऐसे मॉलिक्यूल जो हैं वो हुक्स लॉ को ओबे नहीं करेंगे। मींस जो रिस्टोरिंग फोर्स होगी वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू नहीं रह जाएगी एक्स के, मींस डिस्प्लेसमेंट के, और ऐसे मॉलिक्यूल्स को हमें as a anharmonic oscillator जो है वो कंसिडर करना होगा। The potential energy curve for anharmonic oscillator will not be a parabolic. अगर diatomic molecule simple harmonic oscillator की तरह बिहेव करेगा तो उसकी पोटेंशियल एनर्जी कर्व जो है वो पैराबोलिक होगी, बट रियलिटी में जो diatomic molecule होगा वो ANHARMONIC oscillator की तरह बिहेव करेगा तो उसकी जो पोटेंशियल एनर्जी कर्व होगी वो पैराबोलिक नहीं होगी। वो कैसी होगी आइए वो भी देख लीजिए। ANHARMONIC oscillator के के लिए जो पोटेंशियल एनर्जी कर्व होगी वो कुछ इस प्रकार से होगी, इस प्रकार से होगी। यहां पर मैं क्या करता हूं, जो harmonic oscillator की जो पैराबोलिक कर्व थी उसको डॉटेड कर देता हूं ताकि आप इनमें क्लियरली डिफरेंस जो है वो समझ पाएं। तो ये harmonic oscillator के लिए है, मीन्स एस एच ओ के लिए है, और ये जो कर्व है सॉलिड लाइन वाली ये ए एच ओ के लिए है, मीन्स ANHARMONIC oscillator के लिए है। तो मीन्स जब आप किसी बॉन्ड को एक पर्टिकुलर लिमिट से ज़्यादा स्ट्रेच करेंगे तो ये बॉन्ड जो है एक पर्टिकुलर डिस्टेंस पर जाकर ब्रेक होगी ही होगी, और इस पॉइंट के कॉरस्पॉन्डिंग जो आपको एनर्जी मिलेगी that energy is called dissociation energy. तो यहां से लेके यहां तक जो आपको एनर्जी दिखाई दे रही है that is dissociation energy DE. ये वो एनर्जी है which is required to break the molecule into its constituent atoms. Bond तोड़ने के लिए जितनी आपको एनर्जी देनी होगी that is known as dissociation energy. तो स्टूडेंट्स इसी कर्व को हम बोलते हैं मोर्स कर्व, इस सॉलिड कर्व को हम बोलते हैं मोर्स कर्व, क्योंकि इस कर्व को डिस्क्राइब किया था एक साइंटिस्ट पीएम मोर्स ने। इस कर्व को एक्सप्लेन करने के लिए उन्होंने एक हमें पोटेंशियल एनर्जी का एक फॉर्मूला हमें दिया था जिसको हम मोर्स फंक्शन भी बोलते हैं। आइए वो देखते हैं वो क्या है। It was PM Morse derived an empirical expression to account for anharmonicity. ANHARMONIC oscillator की anharmonicity को भी ध्यान में रखते हुए पीएम मोर्स ने एक हमें एक्सप्रेशन दिया, और वो एक्सप्रेशन क्या था उसको हम मोर्स फंक्शन भी बोलते हैं, and is given by V R is equal to D E one minus E एक ई की power A R minus R E Q का होल स्क्वायर, जहां पर डी ई है डिसोसिएशन एनर्जी, ए है कांस्टेंट, ए की वैल्यू एक पर्टिकुलर मॉलिक्यूल के लिए कांस्टेंट होगी, जैसे एच सी एल के लिए इसकी वैल्यू कुछ और होगी, हाइड्रोजन मॉलिक्यूल के लिए इसकी वैल्यू कुछ और होगी। तो हर diatomic molecule के लिए एक ही वैल्यू जो है वो डिफरेंट होने वाली है। आर ई क्यू है internuclear distance in equilibrium state. जो हमने दो एटम्स बनाए थे, जब वो इक्विलिब्रियम स्टेट में थे तो उनके जो बीच का डिस्टेंस था वो आर ई क्यू था। और आर है डिस्टेंस बिटवीन इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस है ये, जब हमारा जो मॉलिक्यूल होगा स्ट्रेच होगा या कंप्रेस होगा, अगर वो स्ट्रेच होता है तो उसके बीच का जो डिस्टेंस होगा वो आर होगा, अगर वो कंप्रेस होता है तो ये जो डिस्टेंस होगा वो आर होगा। Means R minus R E Q हमें क्या बता रहा है, it is actually representing the displacement from its mean position from its equilibrium state. R E Q is equilibrium internuclear distance, R is internuclear distance in stretch और कंप्रेस स्टेट। अब ये जो एक्सप्रेशन है, ये जो मोर्स फंक्शन है जो हमें पोटेंशियल एनर्जी की वैल्यू दे रहा है, ये इस कर्व को कैसे एक्सप्लेन कर रहा है वो हम देखेंगे नेक्स्ट सेक्शन के अंदर। तो स्टूडेंट्स, पिछले सेक्शन में हमने मोर्स पोटेंशियल फंक्शन का एक्सप्रेशन लिख लिया था। इसमें आपको हल्की सी करेक्शन करनी होगी, यहाँ पर ए नहीं माइनस ए आएगा, इस चीज़ का आप ध्यान रखेंगे। ये हमारी फर्स्ट इक्वेशन थी। मोर्स पोटेंशियल फंक्शन जो है बहुत ही अप्रोप्रिएट फंक्शन है to describe Morse curve, that is curve for anharmonic oscillator. आइए देखते हैं कैसे। At R is equal to R equilibrium, जब आपका आर जो है वो आर इक्विलिब्रियम के बराबर हो जाएगा तो उस केस में क्या होगा, आर माइनस आर इक्विवेलेंट की वैल्यू जीरो हो जाएगी, क्योंकि ये दोनों टर्म्स बराबर हो जाएंगी। तो यहाँ पर आ जाएगा ई की पावर जीरो, ये टर्म जीरो हो जाएगी, और ई की पावर जीरो होता है वन, तो वन माइनस वन जीरो हो जाएगा, तो ये पूरी टर्म जो है वो जीरो हो जाएगी। तो इस केस में we are जो है वो जीरो होगा। मीन्स जब आपका आर जो है आर इक्विलिब्रियम के बराबर होगा तो आपका we are जो है वो जीरो होगा, बिल्कुल करेक्ट है। जब आपका आर आर इक्विवेलेंट के बराबर है तो we are जो है वो जीरो है इस मोर्स कर्व के अकॉर्डिंग। आइए देखते हैं आगे। At R approaches to infinity, जब आपका आर इन्फिनिटी को अप्रोच करेगा मीन्स तब आपका आर माइनस आर इक्विवेलेंट भी इन्फिनिटी को अप्रोच करेगा, तो इस केस में ये टर्म जो है वो इन्फिनिटी हो जाएगी। तो यहाँ पर आ जाएगा ई की पावर माइनस इन्फिनिटी, तो ई की पावर माइनस इन्फिनिटी होता है जीरो, तो वन माइनस जीरो हो जाएगा वन, तो डी ई आ जाएगा यहाँ पर। तो उस केस में वी आर जो है वो डिसोसिएशन एनर्जी डी ई के बराबर हो जाएगा। मीन्स जब आपका आर जो है वो इन्फिनिटी को अप्रोच करेगा तो आपका वी आर जो है वो किसके बराबर होगा, डी ई के बराबर होगा, दैट इज डिसोसिएशन एनर्जी। तो जैसा कि आप देख सकते हैं ग्राफ में जो डॉटेड लाइन है दैट इज पैराबोलिक कर्व, ये simple harmonic oscillator के केस को रिप्रेजेंट कर रही है, और सॉलिड लाइन जो है वो मोर्स कर्व को रिप्रेजेंट कर रही है, that is the potential energy curve for anharmonic oscillator. ये पीएम मोर्स ने ड्राइव की थी तो इसलिए इसको हम मोर्स कर्व भी बोलते हैं। तो जैसे जैसे आपका वाइब्रेशनल क्वांटम नंबर बढ़ता जा रहा है तो ये जो सॉलिड लाइन है पैराबोलिक होने की बजाय फ्लैटेंड होती जा रही है, और ये जो डॉटेड लाइन है ये आपकी डिसोसिएशन लिमिट को रिप्रेजेंट कर रही है, डिसोसिएशन लिमिट, और इसके कॉरस्पॉन्डिंग जो एनर्जी होगी that energy is called dissociation energy. कहने का मतलब ये है कि जैसे जैसे आपका वाइब्रेशनल क्वांटम नंबर बढ़ता जाएगा तो एक लिमिट ऐसी आ जाएगी जब मॉलिक्यूल जो है वो ब्रेक हो जाएगा और वो अपने कॉन्स्टिट्यूएंट एटम्स में डिसोसिएट हो जाएगा, एंड उसके कॉरस्पॉन्डिंग जो एनर्जी होगी that energy is called dissociation energy. From figure it is clear that as vibrational quantum number V increases at a particular point the molecule will reach its dissociation limit. जैसे जैसे आपका वाइब्रेशनल क्वांटम नंबर बढ़ता जाएगा तो एक लिमिट ऐसी आएगी जब मॉलिक्यूल जो है वो अपनी डिसोसिएशन लिमिट के पास पहुंच जाएगा। That is, molecule will break and dissociate into its constituent atoms and that energy is referred as dissociation energy. तो उस केस में मॉलिक्यूल जो है वो टूट जाएगा और अपने एटम्स में ब्रेक हो जाएगा और, और उस एनर्जी को हम बोलते हैं डिसोसिएशन एनर्जी। तो स्टूडेंट्स, इसके हम बाद हम बात करेंगे कि आखिरकार ANHARMONIC oscillator के लिए जो आपको वाइब्रेशनल एनर्जी का एक्सप्रेशन होगा वो कैसा देखने को मिलेगा और उसके क्या-क्या फीचर्स होंगे वो हम देखेंगे आने वाले सेक्शंस के अंदर। तो स्टूडेंट्स आइए आगे बढ़ते हैं। देखिए स्टूडेंट्स, अगर हम इस पोटेंशियल को लेकर श्रोडिंजर वेव इक्वेशन सॉल्व करें तो जो वाइब्रेशनल एनर्जी निकल के आएगी for an anharmonic oscillator वो क्या निकल के आएगी, अब हमें वो देखना है। On solving Schrodinger wave equation for a potential given by one, then vibrational energy for an anharmonic oscillator is given by. अगर हम श्रोडिंजर वेव इक्वेशन में जो पोटेंशियल होता है उसका फॉर्म जो है वो ये लेके चलें, मींस मोर्स पोटेंशियल वाला फॉर्म लेके चलें, तो हमारे पास जो एनर्जी I N values मिलेंगी श्रोडिंजर वेव इक्वेशन को सॉल्व करके for an anharmonic oscillator वो कुछ इस प्रकार से होंगी। E V is equal to V plus one by two H nu naught minus V plus half square H nu naught X E, ये हमारी सेकेंड इक्वेशन होगी। देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ तक जो टर्म है ये वाली, ये सेम टर्म है जो हमारी simple harmonic oscillator के केस में अपीयर हो रही थी। simple harmonic oscillator के केस में जो वाइब्रेशन एनर्जी थी वो कुछ इस प्रकार से थी, बट ANHARMONIC oscillator के लिए ये टर्म जो है वो इसमें से माइनस हो रही है। That is a difference between vibration energy level of simple harmonic oscillator and anharmonic oscillator. इसमें ये टर्म जो है वो एक्स्ट्रा माइनस होती हुई दिखाई दे रही है, जहां पर एक्सी जो है उसे हम बोलते हैं ANHARMONICITY कांस्टेंट, जिसकी वैल्यू जो है वो स्मॉल होती है, पॉजिटिव होती है। जनरली इसकी वैल्यू जो है एक्सी की वो वन होती है। तो अगर हम यहाँ पर एक्स ई को जीरो ले लें तो आपका ई वी जो है वो इस टर्म के बराबर रह जाएगा। मीन्स जो आपका ANHARMONIC oscillator है वो बिल्कुल simple harmonic oscillator की तरह बिहेव करेगा अगर आप यहाँ पर एक्स ई को मीन्स ANHARMONICITY कांस्टेंट को जीरो ले लेते हैं। और ये जो एनर्जी लिखी हुई है ये जूल्स में होगी, क्योंकि प्लैंक्स कांस्टेंट का यूनिट होता है जूल पर सेकंड, जूल सेकंड, और फ्रीक्वेंसी का यूनिट होता है सेकंड माइनस वन, तो यहाँ से सेकंड से सेकंड कट जाएगा, तो इसका जो यूनिट बनेगा वो जूल्स में होगा। तो अगर हमें इस एक्सप्रेशन को वेव नंबर की फॉर्म में लिखना हो, सेंटीमीटर इनवर्स के यूनिट्स में लिखना हो, तो हमें इस एक्सप्रेशन को एच सी से डिवाइड करना होगा और वो हम करेंगे नेक्स्ट सेक्शन के अंदर। तो स्टूडेंट्स आइए आगे बढ़ते हैं। पिछले सेक्शन में हमने वाइब्रेशन एनर्जी का एक्सप्रेशन लिख लिया था इन टर्म्स ऑफ जूल्स। अगर आप इसको सेंटीमीटर इनवर्स के टर्म्स में लिखना चाहते हैं तो आपको दोनों तरफ एच सी से डिवाइड करना होगा। Dividing both side by H C, तो हर एक टर्म के नीचे एच सी लिख दो, यहाँ पर भी यहाँ पर भी, तो इस एच से एच सी कैंसिल हो जाएगा, इस एच से एच सी कैंसिल हो जाएगा। E V upon H C को हम एक न्यू टर्म से डिनोट करेंगे, that is G V. G V जो है वो E V upon H C को रिप्रेजेंट कर रहा है, और न्यू नॉट बाय सी को हम रिप्रेजेंट कर देंगे न्यू नॉट बार से, सिंप्लिसिटी के लिए। न्यू नॉट बाय सी को हम रिप्लेस कर देंगे न्यू नॉट बार से, ये हमारी थर्ड इक्वेशन होगी। और ये जो हमारी एनर्जी निकली है ये सेंटीमीटर इनवर्स की टर्म्स में निकली है। तो अगर हम V की अलग अलग वैल्यूज के लिए स्टार्टिंग फ्रॉम जीरो एनर्जीज की वैल्यूज निकालें तो हमें क्या मिलेगा? अगर हम V की जगह जीरो ले लें तो हमें जी जीरो की वैल्यू मिलेगी। इसको सॉल्व करके हमें मिलेगा half nu naught bar minus one by four nu naught bar X E. V की जगह आपको जीरो पुट करना है यहाँ पर, तो ये होगी ग्राउंड स्टेट की एनर्जी जो कि है v equal to zero. तो v equal to zero के केस में जो ग्राउंड स्टेट एनर्जी होगी that is G zero which is given by this expression. अगर हम यहाँ पर v की जगह वन ले लें, जहां जहां v लिखा है वहां वन पुट कर दें, तो हमें जी वन मिलेगा three by two nu naught bar minus nine by four nu naught bar X E, और ये होगी हमारी first excited state v equal to one. तो यहाँ पर v की वैल्यू टू पुट करके हमें ये वैल्यू मिल जाएगी, that will be the energy of second excited state v equal to two. Three put करके v की वैल्यू हमें जी थ्री की वैल्यू मिल जाएगी, third excited state v equal to three. G four की वैल्यू मिल जाएगी v की वैल्यू फोर पुट करके, that will be our four fourth excited state v equal to four and so on. तो स्टूडेंट्स आप क्या ऑब्जर्व कर रहे हैं यहाँ से, ये जो एनर्जीज है ये वाली जो फर्स्ट टर्म्स हैं इन एक्सप्रेशंस की, ये बिल्कुल सेम है जो हमारा simple harmonic oscillator के केस में मिल रहा था, बट इस केस में ये टर्म्स जो हैं वो यहाँ से सब्ट्रैक्ट हो रही हैं।
तो कहने का मतलब ये है कि जो ANHARMONIC OSCILLATOR में जो वाइब्रेशनल एनर्जी होती है वो simple harmonic oscillator के केस में जो हमें वाइब्रेशनल एनर्जीज मिल रही थी डिफरेंट लेवल्स की, उनसे कम होती है, क्योंकि यहाँ पर कुछ टर्म जो है वो माइनस भी हो रही है। ये वाली टर्म तो बिल्कुल सेम है जैसे हमें simple harmonic oscillator के केस में मिल रही थी, और आप देख सकते हैं यहाँ पर माइनस होता जा रहा है और इनकी स्पेसिंग जो है वो लगातार कम होती जा रही है। जैसे जैसे वी की वैल्यू बढ़ती जा रही है एनर्जी लेवल्स के बीच की स्पेसिंग जो है वो कम होती जाएगी। तो v equal to zero के लिए एनर्जी है जी जीरो, तो v equal to one के लिए जो एनर्जी होगी वो होगी G one, v equal to two के लिए जो एनर्जी होगी वो होगी हमारे पास G two, v equal to three के लिए जो एनर्जी होगी वो होगी जी थ्री। और जैसे जैसे स्पेसिंग, जैसे जैसे आपका वाइब्रेशनल क्वांटम नंबर बढ़ता जाएगा वैसे वैसे आपका स्पेसिंग जो है इन लेवल्स के बीच में कम होती जाएगी। इस तरह से आपको शो करना है और ये लेवल जो है वो बहुत क्लोज होते जाएंगे जैसे जैसे आप v बढ़ता जाएगा। इस प्रकार से आपको यहाँ पर ये शो करना है। These are the energy levels for anharmonic oscillator. तो स्टूडेंट्स, इसके बाद हम देखेंगे कि आखिरकार इन एनर्जी लेवल्स में जो ट्रांजिशंस होंगी उसके लिए सिलेक्शन रूल्स क्या रहने वाले हैं और कौन-कौन से हमें बैंड्स नजर आने वाले हैं in vibrational spectra of anharmonic oscillator, वो हम देखेंगे आने वाले सेक्शंस के अंदर। तो स्टूडेंट्स आइए देखते हैं कि आप इसमें और क्या ऐड करके आएंगे। Thus, as V increases, the spacing between the vibration energy level decreases, that is vibration energy levels are not equally spaced. तो हमने देखा कि जैसे जैसे वाइब्रेशनल क्वांटम नंबर की वैल्यू बढ़ती जाएगी वैसे वैसे जो स्पेसिंग है इन एनर्जी लेवल्स के बीच की वो कम होती जाएगी। मीन्स यहाँ पर वाइब्रेशन एनर्जी लेवल जो है वो इक्वली स्पेस नहीं होंगे जैसा हमारा simple harmonic oscillator के केस में था। आइए बात करते हैं सिलेक्शन रूल्स की। तो जो अलाउड ट्रांजिशंस होंगी इन एनर्जी लेवल्स के बीच में, उनके लिए जो सिलेक्शन रूल रहने वाले हैं वो रहेंगे कि जो आपका वाइब्रेशनल क्वांटम नंबर में चेंज आएगा या तो वो प्लस माइनस वन से चेंज आएगा या plus two, plus minus two से चेंज आएगा या प्लस माइनस थ्री से चेंज आएगा and so on. Simple harmonic oscillator case में जो हमारा सिलेक्शन रूल था वो ये था delta V is equal to plus minus one, जबकि यहाँ पर हायर सिलेक्शन रूल्स भी पॉसिबल है, प्लस माइनस टू भी पॉसिबल है, प्लस माइनस थ्री भी पॉसिबल है। तो यहाँ पर हमें फंडामेंटल बैंड के साथ कुछ और लाइंस भी जो हैं वो दिखाई देंगी, उन लाइंस को स्पेशल नेम दिया जाएगा, वो भी हम देखेंगे। तो बात करते हैं फंडामेंटल बैंड की। अगर ट्रांजिशन होती है v equal to zero से v equal to one में, तो उसे हम बोलते हैं फंडामेंटल ट्रांजिशन। यह है हमारी फंडामेंटल Transition which will occur from V equal to 0 to V equal to 1 level. तो इस केस में the transition V equal to 1 to V equal to 1 is called fundamental transition. तो इस केस में जो हमें एनर्जी देनी होगी किसी भी मॉलिक्यूल को यहाँ से यहाँ जंप कराने के लिए वो कितनी होगी, वो होगी G one minus G zero. Means delta G जो होगा वो होगा G one minus G zero. G one की वैल्यू अभी हमने पीछे निकाली थी three by two nu naught bar minus nine by four nu naught bar X C minus G zero की वैल्यू थी one by two nu naught bar minus one by four nu naught bar X C. तो जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपको मिलेगा nu naught bar one minus two X C in centimetre inverse. क्योंकि रूम टेम्परेचर पे जो मोस्ट ऑफ द मॉलिक्यूल्स होते हैं वो ग्राउंड स्टेट में होते हैं, तो जो ये ट्रांजिशन होगी fundamental transition from V equal to one to V equal to one, ये मोस्ट प्रोबेबल ट्रांजिशंस होंगी out of all the possible transitions, ये सबसे ज़्यादा प्रोबेबल होगी और इस ट्रांजिशन की इंटेंसिटी भी सबसे ज़्यादा होगी क्योंकि यहाँ पर मॉलिक्यूल जो है रूम टेम्परेचर पर सबसे ज़्यादा होते हैं ग्राउंड लेवल पर, तो उनकी ज़्यादा प्रोबेबिलिटी होगी कि वो यहाँ से जंप करके इस फर्स्ट लेवल में चले जाएं और आपको ग्रेटेस्ट इंटेंसिटी की ट्रांजिशन जो है यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो फंडामेंटल बैंड जो है वो हाईएस्ट इंटेंसिटी का बैंड आपको मिलने वाला है। तो स्टूडेंट्स इसके बाद का पोर्शन हम स्टडी करेंगे नेक्स्ट सेक्शन के अंदर। तो स्टूडेंट्स पिछले सेक्शन में हमने देखा कि अगर ट्रांजिशन v equal to zero से v equal to one में होगी तो वो फंडामेंटल ट्रांजिशन होगी, ये मोस्ट प्रोबेबल ट्रांजिशन होगी, इसकी इंटेंसिटी जो है वो सबसे ज़्यादा होगी। अगर ट्रांजिशन होती है from v equal to one to v equal to two, then that transition is referred as first overtone. That transition is referred as first overtone. इसकी प्रोबेबिलिटी भी कम होगी और इसकी इंटेंसिटी भी कम होगी as compare to fundamental transition, क्योंकि अगर आप मॉलिक्यूल को यहां से यहां भेजना चाहते हैं तो आपको ज़्यादा एनर्जी देनी होगी। तो आप लिखेंगे second point first overtone. The transition from v equal to zero to v equal to two is termed as first overtone. तो इस केस में अगर आप मॉलिक्यूल को यहां से यहां भेजना चाहते हैं तो आपको एनर्जी देनी होगी delta G is equal to G two minus G zero, और जी टू की वैल्यू अगर आप यहाँ पुट करेंगे, जी जीरो की वैल्यू यहाँ पुट करेंगे जो अभी हमने पिछले सेक्शंस में ड्राइव की थी, तो सॉल्व करके आपको मिलेगा two nu bar one minus three X E centimetre inverse. This transition will be less probable and will have less intensity as compared to fundamental transition. इसकी प्रोबेबिलिटी भी कम होगी, इंटेंसिटी भी कम होगी फंडामेंटल ट्रांजिशन कंपैरिजन में, क्योंकि आपको मोर एनर्जी देनी होगी मॉलिक्यूल को यहाँ से यहाँ पर शिफ्ट करने के लिए। आइए बात करते हैं सेकेंड ओवरटोन की। अगर आपकी ट्रांजिशन होती है from v equal to zero to v equal to three, तो इसको हम बोलते हैं सेकेंड ओवरटोन।
इसकी इंटेंसिटी और इसकी प्रोबेबिलिटी और कम होगी इन दोनों से, क्योंकि आपको मॉलिक्यूल को यहाँ से यहाँ भेजने के लिए और ज़्यादा एनर्जी देनी होगी as compare to first overtone and fundamental transition. तो transition v equal to zero to v equal to three को हम बोलते हैं सेकंड ओवरटोन, और इसके लिए जो डेल्टा जी की वैल्यू होगी वो होगी G three minus G zero. G three और जी जीरो की वैल्यूज पुट करने के बाद आपको जो मिलेगा, यहाँ पर टू था यहाँ पर थ्री आ जाएगा, थ्री न्यू नॉट, और यहाँ पर थ्री था तो यहाँ पर फोर आ जाएगा, one minus four x C centimetre inverse. तो ये लेस प्रोबेबल होगी, लेस इंटेंस होगी, लेस इंटेंसिटी होगी as compare to first two, first overtone and fundamental transition. अब फंडामेंटल्स और ओवरटोन्स के अलावा आपको स्पेक्ट्रम में कुछ और बैंड्स भी दिखाई देते हैं जिनको हम बोलते हैं हॉट बैंड्स। जैसे कि अगर आपका ट्रांजिशन हो रहा है v equal to one से v equal to to में, then that transition is refer to as hot band. इनको हॉट बैंड क्यों बोला जा रहा है? क्योंकि ये ट्रांजिशन जो है सिर्फ हाई टेम्परेचर पर ही पॉसिबल हैं। आइए आगे देखते हैं hot bands. Apart from fundamentals and overtones, there can be another kinds of transitions like V equal to 0 to V equal to V equal to 1 to V equal to 2. Fundamental and overtones के अलावा कुछ और ट्रांजिशन भी पॉसिबल हैं, जैसे कि transition from V equal to 1 to V equal to 2. They are referred to as hot bands. They are usually very weak bands. ये काफ़ी वीक होते हैं, इनकी इंटेंसिटी बहुत कम होती है। They are called hot bands as high temperature is one of the condition for their occurrences. इनको हॉट बैंड्स इसलिए बोला जाता है क्योंकि अगर आप ये ट्रांजिशन करवाना चाहते हैं तो आपको टेम्परेचर जो है वो बढ़ाना होगा। तो स्टूडेंट्स, इस प्रकार के आपके डिफरेंट बैंड जो हैं वो दिखाई देते हैं in vibrational spectra of anharmonic oscillator. तो स्टूडेंट्स, ये था आपके पास the molecule as anharmonic oscillator. I hope आपको आज का टॉपिक जो है वो अच्छे से क्लियर हुआ होगा। मिलेंगे किसी और important topic of atomic and molecular physics के साथ। Till then take care.